कि है गाइज बेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल फैशन कोटेश तो दोस्तों इस वीडियो में होने वाली है आप स्लीप टी-शिर्ट जोगी कॉटन फैब्रिक में रहेगी जिसका पैटन आप देख चुके हैं आपके स्किन पर देखी रहा है और साथ में अपने थम निल आप बोलें जिससे कि आने वाली योग नोटिफिकेशन है वह आपको देखने को मिले और आप हमसे ऐसे ही नए नए प्रोड़क्ट नए नए आर्टिकल ट्रेंडिंग प्रोड़क्ट को पर्चेस कर पाएं तो दोस्तों यह जो वीडियो होने वाली है बहुत ही मस्त होने अच्छा पूरे डिटेल दूँगा वीडियो में तो देख चुके हैं तो साथ में मैं आता हूं यदि आपने हमारे इंस्टागरम पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो जरूर से जरूर करें क्योंकि अपडेट वहां पर आपको डेली का मिलता रहेगा एंड जिसकी लि सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टागरम मैं आपको बता हूं यहां पर डलती है इसके सारे प्रोड़क्ट हम पर पहले ही अपडेट कर देते हैं जिससे कि आपको वीडियो से इसकी सब्सक्राइब लेने की ज़रूरत ना पड़े आप पेज पर जाएं वहां से आप डाय है आप देख सकते हैं यहां पर प्रिंट बनाया गया है बहुत ही मस्त प्रिंट है लोगों बनाया गया है बहुत ही अच्छा कॉटन फैब्रिक है हलका सब फैब्रिक स्ट्रेच होता जो इसलिए होना जरूरी है आपके बॉड़ी पर आप जो भी कपड़े को डालें तो आ आपके लिए लेकर आते हैं ऐसी वीडियो तो आप देख सकते हैं राउंड की टीशिट है कॉटन फैब्रिक है रवर का प्रिंट है साथ में लेंथ भी बहुत जो मीडियम आप इंडियंस करी करते हैं सेम लैंथ है एल साइज यह एल सब्सक्राइब करा दूंग यह यह इसे मैं को भी मेरी पर फिटिंग ऑई हुए मैं मजर्ग अपनी बॉडी पर ढालता हूं सामने को प्रैट आप देख चुके हैं बैक प्रिंट में जो रहेगी वह प्लें रहेगा प्लें क्योंकि बैक प्रेंट प्रिंट की टीशिट लेकर रहता हूं तो बैक प्रिंट ही रहता है सामने सिर्फ थोड़ीच डिजाइन रहती है इस बार मैं रहेगा बैक में कोई नहीं रहेगा प्रोफेस्टनल टी-शेट आ नॉर्मली आप इसको जैकेट के उपर स्वरी जैकेट के अंदर आप इसे डाल सकते हैं जैसा आपको मंचा है बैसा आप इसे कैरी कर सकते ह और कुछ भी सौट्स पर लोबर पर जिस पर भी आप चाहें उसे कैरी कर सकते हैं बहुत ही अच्छा लगेगा कपड़ा बहुत अच्छा आपको जो दिखेगा हम आपको कपड़ा और देखाते हैं इसका जूम करके पहले प्रिंट देखिए रबर का प्रिंट है यह बहु अच्छों क dönेरे से भी नृमली इसके साथ मैं को ज दोफरा मिरे और जाटा है कि ऑनने के लांगा यह को हुँआ है उच्छा भी प्रॉब नहीं आने वालі है तो डोस्तों धाल सो अच्छे लगे एक है